हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त मनोज तोमर, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ये आज की वीडियो है आप लोगों के लिए। आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और मैं जानता हूं मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उसे प्रेस कर दीजिएगा और जो सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। इससे यह होगा कि मेरे वीडियोस आपको समय से पहले और टाइम पर मिलते रहेंगे। इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियोस आपको दिए हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा उनके लिंक्स भी, और भी आप मेरे चैनल पर ये वीडियोस देख सकते हैं। लेटेस्ट जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आज की ये वीडियोस है कि अगर आपने दसवीं क्लास पास की हुई है किसी मान्यता प्राप्त स्कूल या शिक्षा बोर्ड से, तो ये वीडियो आपके लिए है। बीएसएफ में कॉन्स्टेबल के एक हज़ार चौहत्तर पदों पर भर्तियां निकली हुई हैं और ये सभी भर्तियां इसी साल पूरी हो जाएंगी। सीमा सुरक्षा बल में ये वैकेंसी है एक हज़ार चौहत्तर कांस्टेबल्स की। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी वैकेंसी है, इसीलिए आप इसे अप्लाई जरूर कीजिएगा। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपको बता दूंगा कि लास्ट तक आपको सारी चीज़ें पता लग जाएगी, चयन प्रक्रिया क्या है, योग्यता क्या होगी। ठीक है दोस्तों, सीमा सुरक्षा बल में एक हज़ार चौहत्तर पदों को भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं और ये नियुक्तियां दसवीं कक्षा पास अभ्यर्थियों के लिए हैं, जो कि कॉन्स्टेबल ट्रेड्समैन के पदों पर ओपनिंग्स चल रही हैं। इस पद के लिए केवल और केवल पुरुष अभ्यर्थी ही अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप महिला अभ्यर्थी हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरी बात, अब आवेदन केवल साधारण डाक द्वारा भेजना है <coughs> इसमें, और जो योग्यता है, मान्यता प्राप्त स्कूल या शिक्षा बोर्ड से आपके पास में दसवीं की परीक्षा पास की हो और साथ ही संबंधित ट्रेड में आपके पास दो साल का कार्यानुभव होना चाहिए। यदि दोस्तों आपने दसवीं की कक्षा पास की हुई है और आपके पास में आरटीआई सर्टिफिकेट भी है ड्राफ्ट ट्रेड्समैन का, तो आपको एक साल का कार्यानुभव होना जरूरी है। ठीक है दोस्तों, दूसरी बात, आयु सीमा की यहाँ पर मैं जरूर बात करूंगा। यदि आपकी आयु 18 साल से 23 साल तक है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ दोस्तों, न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयु सीमा 23 वर्ष है। इसमें आवेदन शुल्क सौ रुपये है, जो कि डिमांड ड्राफ्ट से किसी नेशनलाइज बैंक से आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है और डिमांड ड्राफ्ट को अपने फॉर्म के साथ में नत्थी करके भेजना है।
इसका जो चयन प्रक्रिया का माध्यम है दोस्तों, चयन प्रक्रिया का माध्यम में आपको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, जिसमें आपका रेस होगी, आपके पुशअप्स होंगे, सिटअप्स होंगे, ये सब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिया जाएगा आपका। और साथ ही साथ फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के साथ फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, जिसे हम पीईटी कहते हैं। और साथ ही साथ ट्रेड टेस्ट होगा और उसके बाद आपकी एक लिखित परीक्षा ली जाएगी। लिखित परीक्षा के बाद जो लोग मेरिट में आएंगे उन लोगों को सीधा ट्रेनिंग के लिए कॉल अप लेटर भेजे जाएंगे और उनको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। इसके लिए आपको दोस्तों करना क्या है, आपको विभाग की वेबसाइट पर जाना है, जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा और वेब वीडियो में भी लिख दिया है मैंने। आप इस वीडियो पर जाकर पूरा नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, डाउनलोड कीजिएगा, साथ में फॉर्म है, फॉर्म भी डाउनलोड कर लीजिएगा। इस फॉर्म को भर के साथ में सौ रुपये का आपको डीडी लगा के और इस फॉर्म के अकॉर्डिंग जो इसमें नोटिफिकेशन में दिया हुआ है सारे डॉक्यूमेंट्स लिख लगाकर आपको ये साधारण डाक से भेजना है। इसका जो पता है वो भी आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, जो नोटिफिकेशन आप वेब से डाउनलोड करोगे। डाउनलोड करने के बाद आप उसे साधारण डाक से फॉर्म को भेज दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, बीएसएफ में कॉन्स्टेबल की ये एक हज़ार चौहत्तर वैकेंसीज तो निकली ही हैं। इससे पहले भी इंडियन नेवी में कुछ वैकेंसीज निकली थी अभी, और इंडियन एयरफोर्स की, उनके भी एग्ज़ाम शायद अब होने वाले हैं, उनका भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और मैं आपको बता देता हूं कि रेलवे में लगभग लगभग दो से तीन लाख वैकेंसीज आने वाली हैं, क्योंकि रेलवे अपना एक्सपेंशन टेक्नोलॉजी वाइज बढ़ा रहा है, अपने सिस्टम्स को रेलवे अपग्रेड कर रहा है। इस हिसाब से कुछ नए प्रोफाइल्स के जॉब आने वाले हैं मार्केट में, उसके लिए आप तैयार रहिएगा। और आप अगर जानना चाहते हैं कि कॉन्स्टेबल की वैकेंसी के लिए आपके लिखित परीक्षा के लिए कौन सी किताबें हैं, उसके लिए मैं एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सी किताबें आपको पढ़नी है और आपको तैयारी कैसे करनी है और उसका सिलेबस क्या होगा। और फिर भी अगर दोस्तों आपको कुछ भी डाउट है, कभी भी कोई भी दिक्कत है, तो प्लीज़ आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिख दीजिएगा, मैं आपका सॉल्यूशन कमेंट बॉक्स में आपका सॉल्यूशन कर दूंगा।
और दूसरी बात दोस्तों, मेरे कुछ फ्रेंड्स ने अभी आ, कुछ टॉपिक्स दिए हैं जिन पर मैं वीडियो बना के बहुत जल्दी डालने वाला हूं। यदि आपके माइंड में भी कोई टॉपिक है जिस पे आप जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं वो टॉपिक पे वीडियो बनाकर आपको भेज दूंगा और शायद आपके काम आएगी। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही नए वीडियोस के साथ आपको मिलता हूं नए वीडियो में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को देखते रहिएगा और अगर अब तक प्लीज सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो फैमिली में वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ नए वीडियोस में। धन्यवाद।